हेलो फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान प्रेगनेंट महिला को ऐसे फलो का सेवन करना चाहिए जो नुट्रेशन से भर पूर हो क्योंकि इस दौरान महिला को सबसे ज़्यादा नुट्रेशन के जरुरत होती है जो उचित आहार द्वारा पूरा की जा सकती है अनार भी उनी फलो में से एक है अनार में ऐसे नूट्रियेंट्स मौजूद होते हैं जो प्रेगनेंसी के दौरान शरीर को नूट्रिशन देते हैं और शिशु के समुचित विकास में भी मदद करते हैं तो दोस्तों आज मैं आपको प्रेगनेंसी के दौरान अनार खाने के 10 फाइदे बता रही हूँ अनार खाने के इतने सारे फाइदे होते हैं कि उन्हें जानने के बार भी आप रोजाना अनार खाना शुरू कर देंगी दोस्तों अनार में आईरन, फाइबर, आंटी ओक्सिदेंट्स, फोलेट, मिनरल्स, प्रोटीन और कई तरह के नूट्रियन्स होते हैं जो ना केविल गर्ब में पल रहे शिशों के लिए बहतर विकास में मदद करते हैं बलकि शरीर में नूट्रिशन की कमी को भी पूरा करते हैं इसलिए गर्ब धारन के बाद ही प्रेगनेंट महिला को अनार खाना चाहिए आईरन, दोस्तों अनार में आईरन भरपूर मात्रा में मौजूत होता है जोना सिर्फ प्रेगनेंट पहिला के बलड में हीमोगलोबिन को बढ़ाने का काम करता है बलकि इस दोरान होने वाले खोन की कमी को भी पूरा करता है अनार खाने से शरीर में पर्याप्त मात्रा में बलड बनता है जिससे अनेमिया की समभावना नहीं होती है पेट संबंधी समस्याई प्रेगनेंसी के दोरान अक्सर महिलाएं पेट संबंधी समस्याओं से परिशान देती हैं जिसका एक कारण पाचन क्रिया की गरबड़ी भी होती है अनार में फाइबर प्रचूर मात्रा में होता है जोना सिर्फ प्रेगनेंट महिलाओं के पाचन तंत्र को दुरुस्त रखता है बल्कि पेट संबंधी समस्याओं से भी पचाप करता है शरीर को पोशण प्रेगनेंसी के दोरान प्रेगनेंट महिलाओं को अतिरिक्ट पोशक तत्व की आवशक्ता होती है अनार में कई तरह के पोशक तत्व प्रचूर मात्रा में मौजूद होते हैं जो प्रेगनेंट महिलाओं के शरीर में पोशक तत्व की जरूरतों को पूरा करते हैं और उन्हें स्वस्त रखने में मदद करते हैं इम्यून सिस्टम शरीर में हॉर्मोन असंतुलन के कारण प्रेगनेंट महिलाओं का इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है जिसके चलते महिलाएं संक्रमन और बिमारियों की चपेट में आ जाती हैं अनार खाने से इम्यून सिस्टम मजबूत होता है मजबूत इम्यून सिस्टम ना सिर्फ संक्रमन से बचाव में मदद करता है बलकि शरीर को रोगों से लड़ने की शमता को भी पढ़ाता है हड्यों और मास पेशियों के लिए प्रेग्नेंसी के दौलान अक्सर महिलाओ को हड्यों और मास पेशियों में दर्द की समस्या बनी रहती है अनार में क्याल्शियों, फोलेट, विटामिन सी, आईरन, मिनरल्स, प्रोटीन, आदी जैसी नूट्रियेंट्स मौजूद होते हैं जो हड्यों और मास पेशियों के दर्द में अराम दिलाता है और उन्हें मजबूत करता है ताकि प्रेग्नेंसी में कोई परिशानी ना हो ब्लड प्रेशर, प्रेग्नेंसी के दारान ब्लड प्रेशर अनबाल्स रहना आम बात है लेकिन सामाने से बहुत जादा कम या बहुत जादा ब्लड प्रेशर रहना गर्ब में शिशू के लिए परशानी का कारण बन सकता है अनार खाने से ना सुरफ शरीर में बलड की सही मात्रा बनती है बलकि बलड फ्लो भी सही तरीके से होता है जिससे बलड प्रेशर बैलिंस रहता है तनाव रिसर्च के अनुसार अनार दिमाग के लिए बहुत फायदिमन्द होता है ये प्रेशर के दौरान होने वाले तनाव को कम करता है और दिमाग को रिलाक्स करता है शिशू के मस्तिश्क का विकास अनार में मौजूद नूट्रियंट्स और अंटि ऑक्सिडेंट्स गर्ब में पल रहे शिशू के मस्तिश्क के बहतर विकास में मदद करते हैं डिलिवरी के दौरान महिलाओं को कई तरह की शाररिक और मानसिक समस्याओं को जहिलना पड़ता है अनार इन सभी परिशानियों से निजात दिलाने में मदद करता है अनार शरीर में खून की कमी को भी पूरा करता है जिससे डिलिवरी के समय दर्द और अन्य समस्याय नहीं होती और नॉर्मल डिलिवरी के चांस भी बढ़ जाते है अनार में फोलेट होता है जो गर्ब में पल रहे शिशू के उचित विकास में मदद करता है और शिशू को जनम के साथ होने वाली बिमारियों से भी बचाता है प्रेगनेंसी के दोरान अनार खाने से जन के समय शिशू का वजन भी सही रहता है इसलिए हर एक प्रेगनेंट महिलाओ को अनार सदूर खाना चाहिए ताकि पूरी प्रेगनेंसी के दोरान कोई बड़ी दिक्कत ना हो और डिलिवरी के समय शिशु पूरी तरह स्वस्त रहें आशा करती हूँ, आज से आप भी रोजाना अनार का सेवन जरूर करेंगी आपको ये वेडियो कैसा लगा? प्लीज बता है वेडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थांक्यू बेरी मच